प्रश्न तेरह का पहला, भूमि के किसी बिंदु से किसी मीनार की चोटी का उनतास तीस डिग्री है। मीनार की ओर तीस मीटर जाने पर चोटी का उनतास साठ डिग्री हो जाता है। मीनार की ऊंचाई निकालें। तो पहले हम इसका चित्र बना लेते हैं। तो प्रश्न में कह रहा है कि भूमि के किसी बिंदु से किसी मीनार की चोटी का उनतास तीस डिग्री है, यानी यहाँ से यहाँ पे कोण कितना बन रहा है, तीस डिग्री। मान लेते हैं कि ए बी ए बी एक मीनार है, ठीक है, ए बी क्या है, मीनार है। ए हो गया मीनार का चोटी और बी हो गया उसका पाद मीनार का। तो भूमि के किसी बिंदु से मीनार की चोटी का उनतास कितना है, तीस डिग्री। मीनार की ओर तीस मीटर जाने पर, देखिए मीनार की ओर तीस मीटर जाने पर, तो इसको मान लेते हैं सी और इसको डी, तो यहाँ से यहाँ तक जाने में इसको तीस मीटर, यहाँ पे कितना है, तीस मीटर। तो मीनार की ओर तीस मीटर जाने पर चोटी का उनतास साठ डिग्री हो जाता है, यानी यहाँ पे कितना डिग्री है, साठ डिग्री का कोण बन रहा है। तो देखिए डी से सी तक आने में कितना दूर, डी से सी तक आया है तो उनतास हो गया साठ डिग्री और डी से सी तक का दूरी है तीस मीटर। तो मीनार की ओर, मीनार यहाँ पे है, ए बी मीनार है, तो मीनार की ओर तीस मीटर जाने पर, तो तीस मीटर होगा इसका दूरी सी और डी का, कितना कोण बन जाता है, साठ डिग्री का। तो मीनार की ऊंचाई निकालें, यानी मीनार कितना ऊंचा है, तो ए बी हमें निकालना है, ठीक है। मीनार कौन है यहाँ पे, ए बी है, तो ए बी हमें निकालना है। तो लिखेंगे माना कि माना कि मीनार ए बी, माना कि मीनार ए बी की ऊंचाई एक्स मीटर है, ऊंचाई बराबर एक्स मीटर। तो क्या मान लेंगे कि मीनार का ऊंचाई कितना है, एक्स मीटर। तो ए बी को हम तो मीनार की ऊंचाई को हम एक्स मीटर मान लेंगे और क्या मान लेंगे कि बी डी जो है, देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी है बाई, तो बी डी का दूरी कितना है बाई, तो बी डी को बाई मान लेंगे बी से डी तक को। तो बी डी जब बाई हो गया और सी डी तीस है तो बी सी कितना हो जाएगा बाई माइनस तीस, तो ये हो जाएगा बाई माइनस तीस, ठीक है। तो बी डी को बाई मान लेंगे और सी डी दिया हुआ है तीस मीटर, क्योंकि मीनार की ओर तीस मीटर आ रहा है तो कोण कितना बन रहा है साठ डिग्री, यानी सी डी है तीस मीटर। तो पूरा जब बाई हो गया और सी डी है तीस मीटर तो बी सी कितना हो जाएगा, बाई में से तीस घटा देंगे तो बी सी हो जाएगा, यानी बी सी कितना हो गया बाई माइनस तीस। तो लिखेंगे माना कि मीनार ए बी की ऊंचाई बराबर x metre comma B D, B D बराबर बाई और बी सी बराबर बाई माइनस तीस, इस तरह लिख लेंगे। तो बी सी को क्या मान लेंगे बाई माइनस तीस मीटर और बी डी को बाई मीटर, सबको मीटर में मानेंगे क्योंकि यहाँ पे तीस मीटर दिया हुआ है, इसका दूरी मीटर में है, इसीलिए सबको मीटर में मान लेंगे। तो मीनार की ऊंचाई हो गया एक्स मीटर, बी डी हो गया बाई मीटर और बी सी हो गया बाई माइनस तीस मीटर। तो यहाँ पे तीस डिग्री है, ठीक है। तो मीनार जो है पृथ्वी से नब्बे डिग्री का कोण बनाएगा। तो देखिए त्रिभुज ए बी डी में, त्रिभुज ए बी डी में ए बी क्या हो गया लंब हो गया, बी डी हो गया आधार। तो इस कोण के लिए ए बी लंब हो गया और बी डी आधार, तो ए बी हमें निकालना है और बी डी इस तरह से माने हैं, ठीक है, बाई बी डी कितना है बाई है। तो लंब और आधार यानी टेन थीटा लगाएंगे तो टेन तीस डिग्री बराबर लिख लेंगे लंब बटा आधार यानी ए बी बटा बी डी। तो लिखेंगे यहाँ पे टेन तीस डिग्री बराबर क्या हो जाएगा ए बी बटा बी डी, टेन तीस डिग्री बराबर ए बी बटा बी डी। तो ए बी कितना है एक्स मीटर है और बी डी को हम बाई माने हैं बाई मीटर, ठीक है। तो लिख लेंगे और टेन तीस डिग्री का मान होता है तो टेन तीस डिग्री का मान होता है एक बटा रूट तीन, टेन तीस डिग्री का मान एक बटा रूट तीन, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे एक बटा रूट तीन बराबर ए बी एक्स है और बी डी है बाई, ठीक है, तो एक्स बटा बाई, ए बी को कितना मान है एक्स मीटर और बी डी को बाई मीटर, तो टेन तीस डिग्री बराबर लंब बटा आधार, तो ए बी लंब है और बी डी क्या है आधार है, तो इस तरह लिख लेंगे। अतः बाई बराबर क्या हो जाएगा, बाई बराबर हो जाएगा रूट तीन एक्स, देखिए तिरछा गुना होगा तो बाई गुना एक बाई और रूट तीन गुना एक्स रूट तीन एक्स, तो बाई बराबर हो गया रूट तीन एक्स, तो इसको हम पहला लिख लेंगे। अब, अब लिखेंगे टेन साठ डिग्री, टेन साठ डिग्री बराबर हो जाएगा ए बी, ए बी लंब है और आधार है बी सी, तो अब टेन साठ डिग्री लेंगे, देखिए टेन साठ डिग्री, तो इस कोण के लिए ए बी लंब हो गया और बी सी क्या हो गया आधार, तो अब टेन साठ डिग्री बराबर लिख लेंगे ए बी बटा बी सी, ए बी है एक्स और बी सी कितना है बाई माइनस तीस, तो टेन साठ डिग्री का मान होता है, टेन साठ डिग्री का मान होता है रूट तीन, तो लिखेंगे अतः रूट तीन बराबर ए बी कितना है एक्स और बी सी है बाई माइनस तीस, बाई माइनस तीस, इस तरह लिख लेंगे। ए बी एक्स है और बी सी है बाई माइनस तीस, तो तिरछा गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा बाई माइनस तीस बराबर एक्स बटा रूट तीन, बाई माइनस तीस रूट तीन के साथ गुना होगा, ठीक है, तो रूट तीन को बायां से दायां तरफ भेजेंगे तो भाग में हो जाएगा, यानी एक्स बटा रूट तीन हो जाएगा, बाई माइनस तीस बराबर कितना हो जाएगा एक्स बटा रूट तीन, तो बाई बराबर, अतः बाई बराबर हो जाएगा एक्स बटा रूट तीन, एक्स बटा रूट तीन प्लस तीस। देखिए माइनस तीस को इधर भेजेंगे बायां से दायां तरफ तो प्लस में हो जाएगा, तो इसको हम दूसरा लिख लेंगे। तो पहला में कितना आया था, तो पहला में आया था बाई बराबर रूट तीन एक्स और दूसरा में आ गया बाई बराबर एक्स बटा रूट तीन प्लस तीस, तो दोनों बाई बराबर है, तो अब लिखेंगे पहला और दूसरा से, पहला और दूसरा से, तो पहला और दूसरा से क्या हो जाएगा, दोनों को बराबर कर देंगे, तो पहला और दूसरा से रूट तीन एक्स, रूट तीन एक्स बराबर हो जाएगा एक्स बटा रूट तीन प्लस तीस। पहला और दूसरा से रूट तीन एक्स बराबर एक्स बटा रूट तीन प्लस तीस, तो दोनों बाई बराबर जो आया है उसको बराबर कर देंगे, क्योंकि दोनों तो बाई बराबर आया है पहला और दूसरा में, तो रूट तीन एक्स बराबर कितना हो गया, एक्स बटा रूट तीन प्लस तीस। अब यहाँ पे रूट तीन एक्स माइनस एक्स बटा रूट तीन, एक्स बटा रूट तीन को दायां से बायां तरफ लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा और बराबर तीस लिख लेंगे। तो देखिए रूट तीन लघुत्तम लेंगे, यहाँ पे रूट तीन लघुत्तम ले लेंगे, तो रूट तीन गुना रूट तीन हो जाएगा तीन, यानी यहाँ पे हो जाएगा तीन एक्स माइनस एक्स बराबर तीस। रूट तीन लघुत्तम लेंगे तो रूट तीन गुना रूट तीन, तीन हो जाएगा, तो तीन एक्स माइनस एक्स क्या हो गया, दो एक्स। तो यहाँ पे लिख लेंगे दो एक्स बटा रूट तीन बराबर तीस, तो एक्स बराबर, अतः एक्स बराबर हो जाएगा तीस गुना रूट तीन बटा दो। एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तीस गुना रूट तीन, रूट तीन भागा में है तो इधर जाके गुना में हो जाएगा, और दो गुना में एक्स के साथ तो इधर आके भाग में हो जाएगा। दो से तीस काट देंगे पंद्रह बार में, पंद्रह दूना तीस, यानी एक्स बराबर कितना हो गया पंद्रह रूट तीन। एक्स बराबर कितना हो गया पंद्रह रूट तीन। तो इसका उत्तर आ चुका है। तो एक्स हम क्या माने थे, मीनार की ऊंचाई एक्स मीटर माने थे, तो लिख देंगे अतः, अतः मीनार की ऊंचाई बराबर पंद्रह रूट तीन मीटर, मीटर में माने थे एक्स को, ठीक है। तो एक्स बराबर आ गया पंद्रह रूट तीन, यानी मीनार की ऊंचाई हो गया पंद्रह रूट तीन मीटर। तो इस तरह प्रश्न तेरह का पहला हल करेंगे।